बैठक के पीछे खास उद्देश्य क्या नई मुहिम चला रहे हैं?
आज स्वामी विवेकानंद जी की जयंती है और पूरे देश में इसको नेशनल यूथ डे के रूप में मनाया जाता है। आज उसी उद्देश्य को, स्वामी विवेकानंद जी के उद्देश्य की पूर्ति के लिए एनएसयूआई हरियाणा द्वारा संकल्प नाम की एक मुहिम हमने शुरू करी है और एनएसयूआई हरियाणा प्रदेश की पहली ऐसी छात्र इकाई है जिसने आज अपनी वेबसाइट लॉन्च करी है और इस वेबसाइट के माध्यम से हम हरियाणा के छात्रों को डिजिटली जोड़ने का प्रयास करेंगे। उसके अलावा इस संकल्प मुहिम के माध्यम से हमने हरियाणा के छात्रों को ये सुविधा प्रदान करी है कि गांव की आईटीआई से लेकर यूनिवर्सिटी के रिसर्च स्कॉलर स्टूडेंट को अगर किसी को कोई दिक्कत आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, तो वो हमसे इस डिजिटल माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, सोशल मीडिया में व्हाट्सएप के माध्यम से और हमारी वेबसाइट के माध्यम से हमसे संपर्क साधे। एनएसयूआई हरियाणा ये आज कमिटमेंट देती है हरियाणा के विद्यार्थियों को कि 48 घंटे के अंदर उस समस्या को, चाहे वो किसी भी स्तर की समस्या हो, उसको हम उठाएंगे। ये एनएसयूआई हरियाणा ने आज इस संकल्प मुहिम के नाम से प्रण लिया है।
यूथ की सबसे बड़ी समस्या होती है जॉब। सरकार ने आज खासकर यूथ डे पे ये कहा कि <clears throat> हमने पिछले छः सालों में अस्सी हज़ार लोगों को नौकरी दी है। आप एक यूथ के नाते इसको किस तरह से देखते हैं?
मनोहर लाल खट्टर जी ने आज जो सुबह सुबह एक बड़ा बड़ा मीडिया में बोनांजा अनाउंस करा कि हमने अस्सी हज़ार नौकरियां हरियाणा के युवाओं को दी हैं। अगर अस्सी हज़ार नौकरियां हरियाणा के युवाओं को मिली होती तो हरियाणा का नंबर आज बेरोजगारी में पहले नंबर पर नहीं होता। और दूसरी बात, जो मनोहर लाल खट्टर जी ने अस्सी हज़ार का फिगर दिया है, ये बेसिकली एडवर्टीजमेंट्स हैं, ये रिक्रूटमेंट्स नहीं हैं। हरियाणा सरकार उसके अलावा ये बताए कि कितने जो लोग नौकरी में थे पहले, जिनको हरियाणा सरकार ने, चाहे वो ड्राइंग टीचर की बात हो, चाहे वो पीटीआईज की बात हो, चाहे वो किसी और डिपार्टमेंट के जो क्लर्क्स थे उनको निकालने की बात हो, तो हरियाणा सरकार ने जितने लोगों को भर्ती करना था उसके अलावा उससे ज़्यादा लोगों को निकाला है। और आज सवाल खड़ा होता है दुष्यंत चौटाला के ऊपर, जो सरकार में आने से पहले पिचहत्तर प्रतिशत रोजगार के अंदर आरक्षण की बात करते थे, आज वो बताएं कि एक साल में ऐसी कौन सी प्राइवेट एमएनसीज, बड़े निवेश जो हरियाणा में आए हैं, जिसको देखते हुए हरियाणा का युवा अगले चार सालों में ये अनुमान लगाए कि अगले चार सालों में इतने निवेश और आएंगे। तो ये सिर्फ एक दिन की वाहवाही लूटने का खट्टर साहब ने आज जो प्रोग्राम किया था, मैं खट्टर साहब की सरकार को युवा विरोधी सरकार का नाम दूंगा।
आपको एक बात पर तारीफ करनी चाहिए कि सरकार ने अब तो विद्यार्थियों, खासकर जो लोग आवेदन करते हैं नौकरी के लिए, उनका पैसा बचा दिया कि अब आपको एक ही बार आवेदन करना होगा और साथ ही उन्होंने कह दिया कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा, बिल्कुल नौकरी में ट्रांसपेरेंसी है, अगर योग्यता है तो मिलेगी। अब तो आपको तारीफ करनी चाहिए सरकार की, अभी भी कमजोरी दिखती है इसमें।
खट्टर साहब, आज जो आप web portal लॉन्च कर रहे हैं, आप जो आप अस्सी हज़ार नौकरियों का वादा कर रहे हैं, आप ये भी बताइए, आप नौकरियों में पारदर्शिता की बात करते हैं, इस सरकार की एक ऐसी नौकरी तो बता दें कि जिसकी एडवर्टीजमेंट निकल के उसका पेपर हुआ हो और उसका पेपर लीक ना हुआ हो। ज़्यादा दूर नहीं जाऊंगा, दो दिन पुरानी ग्राम सचिव के पेपर की बात कर लेते हैं। अलग अलग जिलों में पता लगा कि ब्लूटूथ के माध्यम से वो पेपर लीक हुए। उसके पीछे अगर आप जाएंगे, क्लर्क का पेपर देख लो, एक्साइज इंस्पेक्टर का पेपर देख लो, कितने ही ऐसी भर्तियां थी, लगभग तीस से ज़्यादा ऐसी भर्तियां हरियाणा सरकार में छः साल में हुई हैं जिनके लगातार पेपर लीक हुए हैं। आज web portal launch करा है, कोई नहीं, इसका रिस्पॉन्स देखते हैं कि किस हिसाब से इसका रिस्पॉन्स होगा, उसी हिसाब से इसको फिर रिएक्शन करेंगे।
मैंने देखा कि किसान आंदोलन में यूथ भी बहुत बैठा हुआ है और कहीं ना कहीं यूथ के एक प्रोत्साहन के जरिए बुजुर्ग और बच्चे बैठे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी गहरी चिंता जाहिर की कि इन सबको घर जाना चाहिए। आप ऐसे खासकर बुजुर्ग जो पिता तुल्य हैं और जो माताएं जो बहनें बैठी उनके लिए आप कुछ कहना चाहेंगे कि भाई उनको घर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए?
देखिए जी, इस आंदोलन में हर एक जो वर्ग है, हर एक जो उम्र के व्यक्ति हैं, चाहे वो आप बीस साल से कम कहें, जिनको हम अठारह साल से कम नाबालिग कहते हैं, आज वो भी वहाँ बैठे हैं। आज युवा भी वहाँ बैठे हैं, बुजुर्ग भी वहाँ बैठे हैं, माताएं बैठी हैं, बहनें बैठी हैं। ये काम सरकार का है। सरकार को संवेदनशीलता बरतते हुए इस कड़कती ठंड में अगर हमें घर से बाहर निकलना पड़े तो बड़ा परेशानी का काम है। और वो लोग पिछले डेढ़ महीने से भी ज़्यादा समय हो गया है इस कड़कती ठंड में वहाँ बैठे हैं। और उससे ज़्यादा जो चांद चढ़ाने का काम हरियाणा सरकार मनोहर लाल खट्टर जी ने करा, जब ये आंदोलन शुरू हुआ तो हरियाणा और पंजाब और अलग अलग प्रदेश से किसान दिल्ली पहुंचना चाह रहे थे। मनोहर लाल खट्टर सरकार ने कभी अंबाला में, कभी कुरुक्षेत्र में, कभी करनाल में और कभी पानीपत में अलग अलग जगह बैरिकेड्स लगाकर अलग अलग जगह वाटर कैनन का प्रयोग किया, सरकारी संपत्ति का नुकसान किया, सड़कें गड्ढे खोदकर उन्हें रोकना चाहा और अंत में वो वहां पहुंचे। और उसके बावजूद मनोहर लाल खट्टर सरकार ने जब अंबाला में किसानों ने इनका विरोध किया तो उन पर नाजायज मुकदमे दर्ज किए गए। तीन तीन दिन पहले जब मनोहर लाल खट्टर जी जब कैमला गांव में, उनका गृह जिला पड़ता है करनाल, जब कैमला गांव में एक महापंचायत, झूठी महापंचायत, झूठे लोगों को किसानी का जो जामा पहनाकर वो पंचायत करना चाह रहे थे, जब उस पंचायत को करने गए तो लोगों ने विरोध किया, उनका हेलीकॉप्टर तक उनके गृह जिले में नहीं लैंड होने दिया। उसके बाद मुख्यमंत्री ने क्या किया, मुख्यमंत्री को आके माफी मांगनी चाहिए थी, मुख्यमंत्री ने उन लोगों पर, किसानों पर मुकदमे दर्ज किए। और आज आपके चैनल के माध्यम से हम ये भी ऐलान करते हैं कि जिन जिन किसानों के ऊपर हरियाणा सरकार ने, चाहे वो पीपली में हो, चाहे वो अंबाला में हो, चाहे वो करनाल में हो या हरियाणा प्रदेश के किसी और जिले में हो, जिन जिन किसानों के ऊपर हरियाणा सरकार ने नाजायज मुकदमे दर्ज किए हैं, उनको फ्री कानूनी सहायता एनएसयूआई हरियाणा प्रदान करेगी। उनके केस लड़ने में एनएसयूआई हरियाणा उनका सहयोग करेगी।
मेरा एक अंतिम सवाल, भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता या सरकार में रहे मंत्री ये कहते हैं कि अगर वाकई किसान इनके साथ होते, जो कांग्रेस जो खेलने की कोशिश कर रही है, तो ये चुनाव जीत जाते। चुनाव तो भारतीय जनता पार्टी जीती, चाहे रेवाड़ी बोल रहे हैं, रेवाड़ी हमने जीत लिया, हमने पंचकुला जीत लिया, आखिर खाली कहाँ, खाली अम्बाला नहीं जीत पाए और सोनीपत नहीं जीत पाए, लेकिन कहते हैं सोनीपत में ही तो खाली कांग्रेस जीत हुई, हर जगह तो बीजेपी जीत रही है। फिर लोग तो बीजेपी के खिलाफ नहीं है, लोग तो बीजेपी के पक्ष में है और कांग्रेस के खिलाफ है।
आज भारतीय जनता पार्टी इस किसान आंदोलन को राजनीतिक चोला पहनाना चाह रही है। किसान आंदोलन ठीक है या नहीं, इसका फैसला चुनाव नहीं करेंगे, इसका फैसला चुनाव नहीं करेंगे, ये मैं स्पष्ट करने देना चाहता हूं आपके इससे। चुनाव में हार और जीत के और बहुत कारण होते हैं, तो इसलिए जो ये बात कह रहे हैं, जो बार-बार कांग्रेस के ऊपर ये आरोप लगा रहे हैं कि कांग्रेस इसकी बैक फंडिंग कर रही है, कांग्रेस इसके पीछे है, हमारा समर्थन जरूर है इस आंदोलन को, पर इसको पूरे तरीके से जो किसान यूनियंस अलग-अलग प्रदेशों की, पंजाब की, उत्तर प्रदेश की, राजस्थान की, हरियाणा की, अलग-अलग किसान यूनियंस इनको लीड कर रही हैं और कांग्रेस पार्टी का इनको समर्थन है।
आप देख रहे हैं सत्य खबर, सत्य, सटीक, बेबाक।